20 दिसंबर दिन रविवार सुबह के दस बजे का समय, नेपाल में कैबिनेट की बैठक शुरू होती है। पूछा जाता है तो पता चलता है कि साहब प्रधानमंत्री जी ने बैठक बुलाई है, प्रधानमंत्री केपी शर्मा ने। बैठक खत्म होते ही ओली पहुंचते हैं राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी से मिलने और देश की संसद भंग करने की सिफारिश कर देते हैं। दोपहर पूरी बीतती भी नहीं है, राष्ट्रपति ये सिफारिश मंजूर कर लेती हैं। नेपाल की संसद भंग हो गई। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल की सरकार अब वहां नहीं रही। नए चुनावों की तारीख भी दे दी गई है। तीस अप्रैल से दस मई दो हज़ार इक्कीस के बीच दो चरणों में नेपाल में चुनाव होंगे। नई सरकार बनेगी। बीस तारीख की शाम ढलते ढलते ओली के सात मंत्रियों ने इस्तीफा भी दे दिया। आइए जानते हैं क्यों गिरी सरकार, कारण को बयानों से समझते हैं। सबसे पहले बयान आता है नेपाल के ऊर्जा मंत्री बर्षमान पुन का। पीएम ओली की बुलाई बैठक में मंत्रियों ने संसद भंग करने का प्रस्ताव दिया था, जिसे तत्काल राष्ट्रपति के पास भेज दिया गया। पुन ने यह भी कहा कि पार्टी में दरार पड़ रही थी। फिर आता है सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता Narayankaji Shrestha का बयान। हाँ, फैसला जल्दबाजी में लेना पड़ा क्योंकि आज सुबह जब कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई तो सारे मंत्री नहीं पहुंचे। ये लोकतांत्रिक नियमों के खिलाफ है, देश को पीछे ले जाने वाला काम है, इसलिए संसद भंग करने की सिफारिश की गई। अब जानिए कि सत्ताधारी पार्टी के ही केंद्रीय समिति के सदस्य विष्णु रिजाल ने समाचार एजेंसी रॉयटर्स से क्या कहा। प्रधानमंत्री ने संसदीय दल, केंद्रीय समिति और पार्टी सचिवालय में बहुमत खो दिया है। उन्होंने पार्टी में मौजूदा स्थिति का हल निकाले बिना संसद भंग करने का फैसला लिया है। सरकार संकट में थी। इन बयानों से एक बात तो साफ है, ओली सरकार के भीतर सब कुछ ठीक नहीं था। पार्टी के ज्यादातर नेता ओली के खिलाफ हो चुके हैं। ओली के इस्तीफे की मांग लगातार बढ़ रही थी। पिछले महीने ओली का विरोध कर रहे नौ नेताओं ने बंद कमरे में मीटिंग की थी। इनमें से छह ने प्रधानमंत्री का इस्तीफा मांगा था। ओली को सीपीएन यूएमएल और सीपीएन माओवादी ने मिलकर दो हज़ार अठारह में प्रधानमंत्री बनाया था। एकीकृत दल के अध्यक्ष बने ओली और उपाध्यक्ष बने सीपीएन माओवादी के नेता पुष्प कमल दहल प्रचंड। लेकिन हाल ही में प्रचंड की अगुवाई में विरोधी खेमे ने ओली को उन्नीस पेज का प्रस्ताव सौंप दिया। इसमें सरकार के कामकाज और पार्टी विरोधी नीतियों पर सवाल उठाए गए थे। ओली पर भ्रष्टाचार में शामिल होने और मनमाने ढंग से सरकार चलाने के आरोप लगे। भारत नेपाल के बीच सीमा विवाद में भी प्रचंड और तमाम अन्य वरिष्ठ नेताओं ने ओली के फैसलों पर सवाल उठाए। अध्यादेश पर बवाल। नेपाल का ये राजनीतिक संकट और गहरा गया ओली सरकार के एक अध्यादेश से। संवैधानिक परिषद अधिनियम से संबंधित अध्यादेश, जिसे पंद्रह दिसंबर को राष्ट्रपति से स्वीकृत कराया गया था। ओली पर इस अध्यादेश को वापस लेने का भारी दबाव था। इसके तहत उन्हें पूर्ण कोरम के बिना केवल तीन सदस्यों की उपस्थिति में संवैधानिक परिषद की बैठक बुलाने और निर्णय लेने का अधिकार मिलता है।
नेपाल के विपक्षी दल नेपाली कांग्रेस के साथ साथ प्रचंड की तरफ से भी ओली पर दबाव था कि अध्यादेश वापस लिया जाए। कथित तौर पर 20 दिसंबर की सुबह भी प्रचंड प्रधानमंत्री आवास पहुंचे इसी अध्यादेश पर बात करने के लिए। ओली ने कहा कि वे आज इस पर कोई फैसला ले लेंगे। प्रचंड वहां से लौट आए और चंद घंटों के भीतर ही उन्हें और देश दुनिया को पता चला कि ओली ने संसद भंग करने की सिफारिश कर दी है। नेपाली संसद की स्थिति भी जान लेते हैं। नेपाल में पिछले आम चुनाव 2017-18 में हुए थे, जो कि काफी अहम थे। इस नाते क्योंकि राजशाही खत्म होने के बाद पहले आम चुनाव थे। पैंसठ फीसदी लोगों ने वोट किया। वहां 275 सीटों की प्रतिनिधि सभा, जैसे हमारे यहाँ लोकसभा है, बहुमत के लिए चाहिए होती है 138 सीट। चुनाव में सीपीएन यूएमएल ने जीती 121 सीट और सीपीएन माओवादी ने जीती तिरपन सीट। इन दोनों ने मिलकर सरकार बनाई। ओली बने पीएम, नेपाली कांग्रेस तिरसठ सीट के साथ विपक्ष में बैठी। दो साल बाद ही अब संसद को भंग कर दिया गया है। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अभिषेक ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।